हाय एवरीवन, क्या हाल चाल? Welcome to Unacademy NEET Toppers. मेरा नाम Nitesh Devnani, I am your chemistry educator and mentor. Safalta series का बेटा एक और वीडियो आपके सामने लेके आया हूं। चैप्टर का नाम है बेटा solutions. 15-20 मिनट में हम लोग हर चैप्टर कंप्लीट करेंगे सफलता सीरीज में। सारे फॉर्मूले, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, सारे एक्सेप्शन, सारे ट्रेंड, सब चीज आप लोगों को दिख जाएगी। तो it is a rapid revision series. एक होमवर्क बेटा सभी बच्चों को मैं दे रहा हूं, जिस दिन वीडियो आएगा सफलता सीरीज का, आप लोगों को बेटा सोने से पहले वो वीडियो देखना ही देखना है। बैकलॉग नहीं क्रिएट करोगे आप इस सीरीज का। This is a rapid revision series, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को फॉलो करनी है टिल your NEET examination. और सारे चैप्टर्स के आप लोगों के ऐसे शॉर्ट शॉर्ट वीडियोस आने वाले हैं। एक बेटा ऑलरेडी आ चुका है केमिकल काइनेटिक्स का, I hope आप लोगों ने वो देख लिया होगा। अब बेटा इस पर्टिकुलर वीडियो में solutions को कवर करते हैं। चलिए आइए, सोल्यूशन बेटा कैसे बनता है? सल्यूट से बनता है और सॉल्वेंट से बनता है। सल्यूट को बेटा बी से रिप्रेजेंट करते हैं, सॉल्वेंट को बेटा ए से रिप्रेजेंट करते हैं। सल्यूट जो होता है वो लेस अमाउंट में होता है, सॉल्वेंट जो होता है बेटा मोर अमाउंट में होता है। ठीक है, जैसे एग्जांपल आप लोगों का शुगर डाल दी बेटा पानी में, तो शुगर क्या है बेटा? सल्यूट है, पानी क्या है बेटा? सॉल्वेंट है। अब देखो कुछ कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स होती हैं। सबसे पहले ये तीन कॉन्सेंट्रेशन टर्म देखो। एक है बेटा परसेंटेज वॉल्यूम बाय वॉल्यूम। हमेशा ध्यान रखना ऊपर क्या आएगा सल्यूट, नीचे क्या आएगा सोल्यूशन। तो ऊपर आ गई बेटा वॉल्यूम ऑफ सल्यूट, नीचे आ गया बेटा वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन। अब देखो परसेंटेज वेट बाय वेट है, तो वेट किसका? सल्यूट का। सोल्यूशन फिर डिनोमिनेटर में किसका? वेट सोल्यूशन का। 100 से क्यों मल्टीप्लाई कर रहे हैं? क्योंकि बेटा परसेंटेज है। परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम, ऊपर हमेशा सल्यूट आएगा, नीचे क्या आएगा? सोल्यूशन आएगा। इंटू 100 कर दिया क्योंकि परसेंटेज है। 30% वॉल्यूम बाय वॉल्यूम का क्या मतलब है कि 30 ml solute है 100 ml solution में। देखो परसेंटेज किससे निकलती है बेटा? 100 से निकलती है। ठीक है, 30% वेट बाय वेट का क्या मतलब है कि भैया 30 ग्राम सल्यूट है किसमें? 100 ग्राम सोल्यूशन में। 30% वेट बाय वॉल्यूम का क्या मतलब है? 30 ग्राम सल्यूट है बेटा, ये जो न्यूमरेटर में है, W क्या है न्यूमरेटर में, न्यूमरेटर किसका है? सल्यूट का, तो वेट किसका आएगा? सल्यूट का। डिनोमिनेटर में क्या है बेटा? सल्यूट। डिनोमिनेटर में क्या है बेटा? वॉल्यूम है। वॉल्यूम है तो बेटा वॉल्यूम किसकी आएगी? सोल्यूशन की, 100 ml solution. ठीक है सर, ये क्या है? कॉन्सेंट्रेशन टर्म। और कौन सी कॉन्सेंट्रेशन टर्म है यहां देखिए। Next concentration term is mole fraction. कैसे निकालते हो मोल फ्रैक्शन? खुद के मोल अपॉन टोटल मोल, खुद के मोल अपॉन टोटल मोल। तो यहां पे देखो सल्यूट है, हाँ जी सर, सॉल्वेंट है, हाँ जी सर, तो सल्यूट का मोल फ्रैक्शन कैसे निकालोगे? खुद के मोल लिख दिए, total moles Na plus Nb। Solvent का मोल फ्रैक्शन कैसे निकालोगे? खुद के मोल्स Na और Na plus Nb, total moles तो बेटा दोनों को ऐड कर दो, और जब आप XA plus XB करोगे तो कितना आएगा? 1 आएगा। ऐसे ही सपोज करो किसी सोल्यूशन में तीन कंपोनेंट है, तो क्या बन जाएगा वहां पे बेटा? अगर तीन कंपोनेंट हैं तो वहां पे क्या बन जाएगा बेटा? XA बन जाएगा, XB बन जाएगा और XC बन जाएगा। XA plus XB plus XC, value कितनी आएगी बेटा? 1 आएगी। मतलब अगर आप इंडिविजुअल मोल फ्रैक्शन ऐड करोगे तो हमेशा value would come out to be 1। बिल्कुल सही है सर, ये चीज समझ में आई। अब यहां देखिए और देखो बेटा concentration term. Next concentration term is molarity, number of moles of, sorry molality.
है ना। एक सेकंड, पहले मोलैरिटी पढ़ लेते हैं। मोलैरिटी, मोलैरिटी क्या है? Number of moles of solute upon volume of solution in litre. और अगर आप एमएल में लेते हो तो हजार से मल्टीप्लाई कर दो। उधर ही बेटा मोलैलिटी, मोलैलिटी क्या है? Number of moles of solute, weight of solvent. हाँ, यहां थोड़ा सा डिफरेंट बिहेवियर है। अब तक मैं क्या बोल रहा था, डिनोमिनेटर में सोल्यूशन आता है, लेकिन पहली बार का क्या आ रहा है, सॉल्वेंट आ रहा है। तो वेट किसका है? सॉल्वेंट का, केजी में। और ऑब्वियस सी बात है, अगर ग्राम में लोगे तो हजार से आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब यहां देखो, यहां देखो, जैसे कहीं पे भी मोलल लिखा हुआ है तो उसका मतलब एक मोलल होता है, सेमी मोलल मतलब हाफ, डेसी मोलल मतलब वन बाय टेन। ऐसे ही सपोज करो कहीं पे भी लिखा हुआ है मोलर मतलब एक मोलारिटी, सेमी मोलर हाफ, ऐसे ही डेसी मोलर तो वन बाय टेन। समझ रहे हो, समझ रहे हो? बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल सही है। ठीक है, अब यहां देखो वेपर प्रेशर के बारे में बात करें, क्या होता है, धीरे धीरे एक मतलब एक इक्विलिब्रियम आता है। वेपर प्रेशर सबसे पहली बात कि कहां पे डिफाइंड है, इक्विलिब्रियम पे। इक्विलिब्रियम पे क्या होता है, जो इवेपोरेशन हो रहा है उतना ही कंडेंसेशन हो रहा है, दोनों की रेट क्या हो जाती है, बराबर हो जाती है, दोनों की रेट बराबर हो जाती है। ठीक है, अब यहां पे देखो सब्सटेंसेस कितने तरीके के हो सकते हैं, दो तरीके के, एक होता है बेटा वॉलेटाइल, एक होता है बेटा नॉन वॉलेटाइल। वॉलेटाइल क्या है, गुस्सेल, ऐसे ही पढ़ाया था आप लोगों को, गुस्सेल मतलब वेपर, वेपर में वो कन्वर्ट होगा, can be converted to vapour. और नॉन वॉलेटाइल क्या है, शांत प्राणी, बोल रहा है हमको वेपर वेपर में कन्वर्ट नहीं होना, हमको वेपर वेपर में कन्वर्ट नहीं होना, can not be converted into vapour. तो अगर ये वेपर में कन्वर्ट हो रहा है तो कुछ ना कुछ प्रेशर लगाएगा। हाँ, तो इसका जो प्रेशर आता है ये नॉट इक्वल्स टू जीरो है, जो पी नॉट आता है नॉट इक्वल्स टू जीरो है, क्योंकि वेपर में कन्वर्ट हो रहा है तो प्रेशर लगाएगा ना। ये बोल रहा है हम वेपर में ही नहीं जा रहे हैं, वेपर में ही नहीं जा रहे हैं तो कुछ भी प्रेशर भी नहीं लगाएंगे। सही है सर। ये क्या हो गए, इसके एग्जाम्पल्स हो गए। और यूरिया, आपका यूरिया हो गया, ग्लूकोज हो गया, सुक्रोज हो गया, ये आपके नॉन वॉलेटाइल के एग्जाम्पल्स हो गए। अच्छा, जब कॉन्सेंट्रेशन टर्म पढ़ते हैं बेटा तो ये चार फॉर्मूले आते हैं। हाँ, अब बेटा बोलोगे सर अभी तक हमने चार फॉर्मूले रिवाइज नहीं करे हैं, कब से बोल रहा हूं बेटा, है ना। अगर आप, अ, मेरे से प्लस में पढ़ रहे हो तो मैं जुलाई से बोल रहा हूं आप लोगों को, अगर आप मेरे साथ यूट्यूब पे पढ़ रहे हो तो भी बेटा मैं आप लोगों को पांच छह महीने से कंटिन्यूसली बोल रहा हूं कि ये फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए, क्योंकि इस फॉर्मूले से डायरेक्ट सवाल पूछेगा तो ये फॉर्मूले सभी बच्चे याद रखेंगे। क्या है, डिफरेंट कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स को रिलेट करता है। जैसे देखो percentage weight by volume, percentage weight, weight by weight into density, ये मोलैरिटी और परसेंटेज वेट बाय वेट को कर रहा है, ये मोलैलिटी और मोलैरिटी को कर रहा है, ये मोलैलिटी और मोल फ्रैक्शन को कर रहा है। तो बेटा ये सभी बच्चे इसको याद कर लेंगे। ठीक है, अब आ जाइए, अब आ जाइए। सबसे पहली बात, कि जो वेपर प्रेशर होता है दो फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। एक है बेटा force of attraction, inversely proportional to force of attraction. Force of attraction ज्यादा रहेंगे तो वेपर में वो नहीं जाएगा, वेपर में नहीं जाएगा तो वेपर प्रेशर कम हो जाएगा। और टेम्परेचर से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, अगर आप टेम्परेचर दोगे तो वो ज्यादा वेपर में कन्वर्ट होगा, ज्यादा वेपर में कन्वर्ट होगा तो ज्यादा वेपर प्रेशर। एक बात ध्यान रखना, वेपर प्रेशर बेटा अमाउंट पे, वॉल्यूम पे, सरफेस एरिया पे किसी पे भी डिपेंड नहीं करता, सिर्फ दो फैक्टर पे। एक बेटा force of attraction, inversely proportional to force of attraction, एक डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, अब आता है आप लोगों का राउल्ट्स लॉ। राउल्ट्स लॉ क्या बोलता है, दो केसेस इसमें हम लोग पढ़ते हैं। एक है बेटा नॉन वॉलेटाइल सल्यूट डाल दिया, सॉल्वेंट हमेशा वॉलेटाइल मानते हुए चलेंगे, ये एक अजम्पशन होता है कि सॉल्वेंट हमेशा वॉलेटाइल है। सल्यूट क्या डाला, नॉन वॉलेटाइल। अगर नॉन वॉलेटाइल सल्यूट डाला तो ये तो प्रेशर लगाएगा नहीं, बिल्कुल भी नहीं लगाएगा। तभी यहाँ पे देखो जो आपका एक्सप्रेशन आता है वो क्या आता है, P A equals to P naught A into X A. यही है राउल्ट्स लॉ, यही है राउल्ट्स लॉ। तो यहाँ पे देखो सिर्फ ए आ रहा है, ए ही क्यों आ रहा है, क्योंकि बेटा जो सॉल्वेंट है वो आप लोगों ने वॉलेटाइल लिया है, तो सॉल्वेंट तो वेपर प्रेशर लगाएगा, लेकिन जो सल्यूट है वो आपने नॉन वॉलेटाइल लिया है, तो इन भाई साहब का वेपर प्रेशर क्या है, जीरो। तो कहीं पे भी आपको बी नहीं दिख रहा है। यहाँ पे देखो, जैसे देखो P naught A greater than P A, है ना। जो पी नॉट ए क्या है बेटा, जो प्योर स्टेट में आपका वेपर प्रेशर होता है वो ज्यादा होता है। अब ये राउल्ट्स लॉ हो गया, क्या बोल रहा है, vapour pressure of any volatile component is directly proportional to mole fraction. ये रहा, ये इसका एक्सप्रेशन आया। तो देख रहे हो पी ए ही दिख रहा है हर जगह, पी बी नहीं आया। क्यों नहीं आया, क्योंकि नॉन वॉलेटाइल लिया है, वेपर में ही कन्वर्ट नहीं हो रहा, तो वेपर प्रेशर भी नहीं लगाएगा। सही है, तो ये आपके एक्सप्रेशन हो गया। अच्छा, ऐसा ग्राफ बनता है, ऐसा ग्राफ बनता है, ऐसा ग्राफ बनता है। लेकिन सेकंड क्या होता है बेटा केस, सेकंड केस होता है जिसमें आप वॉलेटाइल सल्यूट ले रहे हो, तो सल्यूट भी बेटा वॉलेटाइल है, प्रेशर लगाएगा। सॉल्वेंट तो बेटा वॉलेटाइल है ही है, है ही है। तो यहाँ पे देखो जो टोटल प्रेशर बनेगा, आप देखो इसमें ए का कंपोनेंट भी आया, बी का कंपोनेंट भी आया, ठीक है, ठीक है। और ये तो हमें पता है X A plus X B क्या है, वन। अब यहाँ पे देखो ऐसा ग्राफ बनता है, ये ग्राफ बनता है, ये ग्राफ। यहाँ पे बेटा ग्राफ थोड़े से अतरंगी होते हैं, मतलब दो एक्सेस वाले होते हैं, दो एक्सेस वाले होते हैं। देखो एक्स ए अगर जीरो है, इस पॉइंट की बात करें ओरिजिन की, एक्स ए जीरो है तो एक्स बी क्या रहेगा, वन, क्योंकि एक्स ए और एक्स बी का एडिशन तो वन होना है। यहाँ पे एक्स ए क्या है, वन है, तो एक्स बी क्या रहेगा, जीरो। तो यहाँ पे देखो ये ग्राफ बनता है बेटा पी ए का, ये ग्राफ बनता है बेटा पी बी का, और ये बनता है आपका पी टोटल का, ये बनता है पी टोटल का, ठीक है। इसमें एक अजम्पशन लिया जाता है, बच्चे जनरली पूछते हैं कि सर पी बी not नीचे लिया है और P B P not A है ना, पी नॉट ए आपने ऊपर लिया है, ऐसा क्यों? क्योंकि जो ए है क्या है, सॉल्वेंट, इसको हम ज्यादा वॉलेटाइल मान के चलते हैं, अजम्पशन है, ऐसा कुछ जरूरी नहीं है। आपको अगर ऐसा कोई ग्राफ दे दे जिसमें पी नॉट भी ऊपर हो और पी नॉट ए नीचे हो तो वो भी ग्राफ सही है, लेकिन एक अजम्पशन माना गया है कि सॉल्वेंट is more volatile, तभी पी नॉट ए ऊपर होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आप लोगों को ये दो एक्सप्रेशन सिखाए थे, पी टोटल कैसे कैसे याद करना होता है बेटा इसको? P total equals to dash plus dash into X B, X B के टर्म्स में, या फिर dash plus dash X A के टर्म्स में। अब कैसे याद करते हैं, देखो ये क्या है बेटा, बी है, तो स्टार्ट किससे करोगे, पी नॉट ए से। अब क्या करो, ऑल्टरनेट, ए आ गया तो पी नॉट बी, अब बी आ गया तो पी नॉट ए। यहां पे देखो एक्स ए है, ए है बेटा, स्टार्ट किससे करो, पी नॉट बी से। अब देखो बी आ गया तो ए लिख दो, ए आ गया तो बी लिख दो, समझ रहे हो? तो क्या बनता है, आ बा आ बा, है ना, क्या बनता है, बा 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 बा, ठीक है। तो इस तरीके से याद करना होता है, इस तरीके से याद करना होता है, ठीक है। अब इसी के ही बेसिस पे आपके टाइप्स ऑफ सोल्यूशन होते हैं। एक होता है बेटा आइडियल सोल्यूशन, जो राउल्ट्स लॉ फॉलो करता है। आइडियल सोल्यूशन क्या है, जो राउल्ट लॉ फॉलो करता है। देखो शांत बच्चा है ना, प्यारा बच्चा है, कुछ नटखट वटखट कुछ मस्ती वस्ती नहीं कर रहा है, राउल्ट लॉ फॉलो कर रहा है। यहाँ पे देखो राउल्ट लॉ लगा दिया, P A equals to P naught A X A, P B equals to P naught B X B, P total क्या हो जाएगा, ए का कंपोनेंट प्लस बी का कंपोनेंट, ठीक है। यहाँ पे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी बराबर होते हैं, आइडियल है ना, आइडियल है तो सब क्या है बराबर। ए ए के बीच में जो अट्रैक्शन है वही बी बी के बीच में, वही ए बी के बीच में। सेम फैमिली वाले होने चाहिए, जैसे हेक्सेन और हेप्टेन दोनों क्या है, एल्केन्स है, तो सेम अगर फैमिली के होंगे तो इनमें सेम फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होंगे, तो ये क्या बनाएंगे, आइडियल सोल्यूशन बनाएंगे। अच्छा यहां देखो delta V mixing zero, delta H mixing zero, कोई वॉल्यूम में चेंज नहीं आता, कोई एंथैल्पी में चेंज नहीं आता, लेकिन एंट्रोपी हमेशा बढ़ेगी, गिब्स फ्री एनर्जी हमेशा कम होगी। जो ये वाला केस होता है this is always solution, ideal हो नॉन आइडियल हो कुछ फर्क नहीं पड़े, दिस इज ऑलवेज वाला केस। लेकिन आइडियल में वॉल्यूम मिक्सिंग और एंथैल्पी मिक्सिंग क्या होते हैं, जीरो। अब नॉन आइडियल है तो नॉन आइडियल होते हैं दो तरीके के, दो तरीके के। पहली बात तो नॉन आइडियल क्या रहेगा, जो राउल्ट लॉ फॉलो नहीं करेगा। एक है बेटा नेगेटिव डेविएशन। नेगेटिव, नेगेटिव का मतलब क्या, प्रेशर कम हो रहा है। देखो पी ए कम हो गया पी नॉट ए एक्स से, पीबी कम हो गया P naught B X B से, पी टोटल कम हो गया ए और बी के कंपोनेंट से। अब खुद सोचो, दिमाग लगाना है बेटा, प्रेशर कम हो रहा है, मैं आपको याद भी करवा रहा हूं, प्रेशर कम हो रहा है, प्रेशर कम हो रहा होगा तो क्यों हो रहा होगा, क्योंकि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ेगा। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ेगा तो वो वेपर में नहीं जाएगा, वेपर में नहीं जाएगा तो वेपर प्रेशर कम हो जाएगा। तो तभी देखो force of attraction A B का बढ़ चुका है ए और बी बी से। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ चुका है तो क्या वॉल्यूम कम हो जाएगी? अरे भाई नजदीक आ जाएंगे ना मॉलिक्यूल, नजदीक आ गए मॉलिक्यूल तो वॉल्यूम क्या हो गई कम, हीट एनर्जी क्या हो गई रिलीज, तो डेल्टा वी भी नेगेटिव, डेल्टा एच भी नेगेटिव। याद करने का कैसे तरीका, नेगेटिव डेविएशन है, प्रेशर कम होगा, वॉल्यूम भी कम होगी, एंथैल्पी भी कम होगी। अब कम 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 बहुत हो गया, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ेगा, कुछ चीज तो बढ़ेगी ना बेटा, सारी चीजें कम थोड़ी ना होंगी, है ना। अच्छा देखो याद करा रहा हूं आपको, है ना, नेगेटिव डेविएशन है, प्रेशर कम, प्रेशर कम, प्रेशर कम, डेल्टा वी मिक्सिंग कम, डेल्टा एच मिक्सिंग कम, है ना, लेकिन फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ेगा। अच्छा, ये ऑलवेज वाला केस आ गया, ऑलवेज वाला केस आ गया, ऑलवेज वाला केस आ गया। अब यहाँ पे देखो ग्राफ भी अगर आप ध्यान से देखो, ग्राफ भी अगर आप ध्यान से देखो, ग्राफ आप ध्यान से देखो तो यहाँ पे देखो नेगेटिव डेविएशन है, है ना, नेगेटिव डेविएशन है, तभी देखो ग्राफ सभी क्या है, नीचे से जा रहे हैं, नीचे से जा रहे हैं, नीचे से जा रहे हैं। उधर ही देखो बेटा पॉजिटिव डेविएशन, पॉजिटिव डेविएशन सोचो, नाम से सोचो, पॉजिटिव डेविएशन क्या है, प्रेशर बढ़ गया, प्रेशर बढ़ गया, प्रेशर बढ़ गया, है ना, तो प्रेशर बढ़ गया। अब यहाँ पे देखो ये इंक्रीज हुआ, अब देखो डेल्टा वी मिक्सिंग भी इंक्रीज हो गया, डेल्टा एच मिक्सिंग भी इंक्रीज हो गया। अब देखो सारी चीजें तो इंक्रीज नहीं होंगी ना, कुछ चीज डिक्रीज होगी। उल्टा कौन चल रहा है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, यहाँ पे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम हो गया, ठीक है, ये ऑलवेज वाला केस हो गया, ये ऑलवेज वाला केस हो गया। अच्छा यहाँ देखो अगर प्रेशर बढ़ रहा है तभी देखो ये डॉटेड तो कौन सी है, आइडियल है, तभी देखो ग्राफ ऊपर से जा रहा है, ग्राफ ऊपर से जा रहा है, ग्राफ ऊपर से जा रहा है। अच्छा इनके एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है, सवाल पूछता है, है ना। आप लोगों का देखो नेगेटिव डेविएशन का क्या एग्जाम्पल है, क्लोरोफॉर्म प्लस एसीटोन, या फिर कोई सा भी एसिड ले लो, एच सी एल ले लो, एच एन ओ थ्री ले लो, है ना, और उसके साथ पानी डाल दो। पॉजिटिव डेविएशन का क्या है, ethanol plus acetone, ethanol plus पानी, C S two plus C S acetone, acetone, है ना, ये हम लोगों को ध्यान रखनी है चीजें, ठीक है। अब आ जाओ बेटा, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी क्या होती है? कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी होती है जो नंबर पे डिपेंड करती है, डिपेंड ऑन नंबर। कितनी होती है? चार होती है बेटा। पहले आ गया आपका, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, है ना, ये एजियोट्रोप तो वही है, एजियोट्रोप आप लोगों का आ, जो नेगेटिव और पॉजिटिव डेविएशन है उससे ही आता है, ठीक है। यहाँ देखो वेंट ऑफ फैक्टर को देखिए, वेंट ऑफ फैक्टर क्या है? ये एक ऐसा फैक्टर है जो बताता है कितने पार्टिकल्स बन रहे हैं, number of particles after dissociation या association upon number of particles before dissociation या एसोसिएशन। जैसे देखो आप कोई सा भी सब्सटेंस लोगे, उसको आप सॉल्वेंट में डालोगे तो दो चीजें बिहेव कर सकता है वो, है ना, इनफैक्ट तीन कर सकता है, या तो कुछ भी नहीं कर रहा, शांति से बैठा हुआ, बिल्कुल सही। एक केस तो ये हो सकता है, एक केस होता, हो सकता है जब वो डिसोसिएट करे, और एक केस क्या हो सकता है जब वो एसोसिएट करे। तो तीन केसेस होते हैं। आपने एक सल्यूट दिया, सॉल्वेंट में डाल दिया, वो बोल रहा है हम कुछ नहीं कर रहे अंदर जाके, तो ये तो पहला केस हो गया। दूसरा केस क्या हो गया, वो टूट गया जाके। तीसरा केस क्या हो गया, वो जुड़ गया, एसोसिएट हो गया। तो इसके बेसिस पे आप लोगों के यहाँ पे देखो फॉर्मूले बनते हैं आई के। बोल रहे हैं डज not dissociate associate, कुछ नहीं करते हम, सॉल्यूट गया शांति से बैठ गया, आई की वैल्यू क्या है one, example urea glucose sucrose. लेकिन अगर सपोज करो डिसोसिएट हो रहा है, पार्टिकल्स इंक्रीज हो रहे हैं, डिसोसिएशन पे पार्टिकल इंक्रीज होंगे तो आई की वैल्यू ग्रेटर देन वन, एसोसिएशन पे पार्टिकल्स कम होंगे, आई की वैल्यू लेस देन वन। फॉर्मूला क्या है, one plus N minus one into alpha, और कुछ नहीं इस एन की जगह क्या डाल दो, वन बाय एन डाल दो, तो एसोसिएशन का फॉर्मूला आ जाता है।
एन क्या है, कितने पार्टिकल्स आ रहे हैं, जैसे NaCl है कैसे टूटेगा, Na plus plus Cl minus में, तो कितने पार्टिकल्स आएंगे, दो। MgCl2 कैसे टूटेगा, Mg plus two plus two Cl minus, कितने पार्टिकल्स आएंगे, तीन, तो एन की वैल्यू हो गई तीन। यहां पे एन की वैल्यू कैसे निकालते हो, जैसे डायमराइजेशन, तो एन की वैल्यू हो गई टू, ट्राइमराइजेशन एन की वैल्यू हो गई तीन, ठीक है। अब यहां पे देखो रिलेटिव, अब यहां पे कुछ नहीं है, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज है, सिंपल फॉर्मुलेज हैं। Relative lowering of vapour pressure किसके बराबर होता है, मोल फ्रैक्शन ऑफ सल्यूट, ठीक है। अब देखो elevation in boiling point, boiling point क्या करता है, बढ़ता है। जब आप सल्यूट को डालते हो तो वेपर प्रेशर तो कम होता है, तभी हम बोलते हैं relative lowering of vapour pressure. और बॉइलिंग पॉइंट क्या करता है, इंक्रीज करता है। कैसे निकालते हो, डेल्टा टीबी को निकालते हो, टीबी माइनस टीबी नॉट, ठीक है। और फॉर्मूला क्या है, I am के बी। आई क्या है, वेंट ऑफ फैक्टर, एम क्या है, मोलालिटी, के बी क्या है बेटा, कांस्टेंट है, जिसे बोलते हैं मोलल एलिवेशन कांस्टेंट या फिर एब्लियोस्कोपिक कांस्टेंट। ये केबी का फॉर्मूला होता है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, परेशान इससे बिल्कुल भी नहीं होना है, ठीक है। अब यहां देखिए, यहां देखिए, ऐसे ही दे रखा है आप लोगों को depression in freezing point, freezing point कम होता है, देखो समझो, elevation in boiling point, boiling point elevate हो रहा है, फ्रीजिंग पॉइंट कम हो रहा है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी यही फॉर्मूला है, delta T F is I van't Hoff factor, M molality, K F, K F क्या है, मोलल डिप्रेशन कांस्टेंट या फिर क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट, ठीक है। ऑस्मोटिक प्रेशर, ऑस्मोटिक प्रेशर का क्या फॉर्मूला है बेटा, I into C R T. C क्या है बेटा, कॉन्सेंट्रेशन, कॉन्सेंट्रेशन बोले तो मोलारिटी। अब यहाँ पे आर की वैल्यू आप पता है क्या लेते हो, जैसे अगर सपोज करो आपको जो ये जो ऑस्मोटिक प्रेशर है ये निकालना है एटीएम में, तो आर की वैल्यू क्या लोगे, 0.0821, ये निकालना है बार में तो 0.0831, ठीक है। अब देखो अगर कोई दो सोल्यूशन है जिनके ऑस्मोटिक प्रेशर बराबर है तो हम उन्हें क्या बोलते हैं बेटा, आइसोटोनिक। जिस अगर मान लो बराबर नहीं है तो एक का ज्यादा होगा एक का कम होगा, तो ज्यादा वाले को क्या बोला जाता है, हाइपरटोनिक, कम वाले को हाइपोटोनिक, ठीक है। अब ऐसे ही देखो सोल्यूबिलिटी दे रखी है, सोल्यूबिलिटी बेटा दो फैक्टर पे डिपेंड करती है, किस किस पे, टेम्परेचर पे और प्रेशर पे, है ना। अगर आप एक सॉलिड को डाल रहे हो, सोल्यूबिलिटी ये किसकी है, सॉलिड इन लिक्विड, ठीक है, यहाँ पे लिख लेते हैं ये किसकी है बेटा, सॉलिड को डाल रहे हो इन लिक्विड, तो दो फैक्टर्स है बेटा, एक तो प्रेशर, प्रेशर बोल रहा है कोई इफेक्ट नहीं है। एंडोथर्मिक रिएक्शन है, टेम्परेचर बढ़ाओगे सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी, एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, टेम्परेचर बढ़ाओगे सॉल्युबिलिटी कम होएगी। उधर ही बेटा क्या है, अगर एक गैस को आप लिक्विड में डालोगे, अगेन दो फैक्टर्स, पहला टेम्परेचर, हमेशा ध्यान रखना टेम्परेचर बढ़ाने पे सॉल्युबिलिटी कम होएगी। गैस वाले की बात कर रहा हूं, इसमें कुछ नहीं सोचना है, कुछ नहीं सोचना है, क्योंकि रिएक्शन क्या होती है, एक्सोथर्मिक ही होती है। ये वाली रिएक्शन क्या होती है, एक्सोथर्मिक। टेम्परेचर बढ़ाया सॉल्युबिलिटी कम होगी।
प्रेशर बढ़ाया, सॉल्युबिलिटी बढ़ गई। इसी के ही बेसिस पे आता है हेनरीज लॉ। हेनरीज लॉ क्या बोलता है? Pressure equals to Henry's constant into mole fraction. एक बात सुन लेना, ये जो हेनरी का कांस्टेंट है और सॉल्युबिलिटी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल। अगर हेनरी कांस्टेंट ज्यादा होगा तो सॉल्युबिलिटी क्या हो जाती है? कम हो जाती है। ठीक है, तो चलिए बेटा एक और चैप्टर सफलता सीरीज में हमने पूरा कर लिया है। सबसे पहले बेटा वीडियो को खूब सारा लाइक करिए, शेयर करिए दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। बहुत सारे मतलब सारे चैप्टर आएंगे यार, है ना। केवल बेटा आप लोगों को वादा नहीं करना है कि यार बस ये आ रहा है वो आ रहा है ना, नहीं, उस वादे को बेटा पूरा करना है और दिन रात लगे हुए हैं आप लोगों के साथ, खूब मेहनत कर रहे हैं। एक और जेन्युइन एडवाइस आप सभी बच्चों को देना चाहूंगा कि बेटा जो AIMT आया है इसमें एनरोल कर लीजिए, it is absolutely free, कोई चार्ज नहीं है बेटा, है ना। सात फ्री मॉक टेस्ट आप लोगों को मिल रहे हैं, डिस्क्रिप्शन में बेटा लिंक है, स्पार्टन कोड लगा के आप लोग बिल्कुल एनरोल कर सकते हैं इसमें, और आइए अच्छी तरीके से प्रिपरेशन करिए, it is absolutely free. ठीक है, एक और अब वीडियो आने वाला है जल्दी और आ, आप लोगों का सफलता सीरीज में, तो ऐसे वीडियोस आते जाएंगे। होमवर्क क्या है, आज वीडियो ये रिलीज हुआ है, आज ही देख के सोना है। ठीक है, चलो अच्छे से पढ़ते रहिए, till then take care, have a great day, see you guys, bye bye.